तो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा एप जो कि आपका लैप्टॉप या कप्पीटर को के स्क्रीन को रेकॉड कर सकता है और ये बिल्कुल फ्री है तो पहले आप ये किजिए क्रूम गूगल में जाकर OBS प्रोजेक्ट को सर्च कीजिए तो आपको एक पेस दिखेगा उसमें आप OBS Open इसको जाना है और यहाँ पर आपको एक इमेज दिखेगा OBS Open Board Caster सब्ट्वेर इसमें आपको तीन चीज दिखेगी Windows Mac Linux तो हम देखेंगे आप अगर Windows को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर मिल जाएगा कि सपोर्ट में Windows 8, Windows 8.1 और Windows 10 पर यह एप चल सकता है और हम अब आप विंडो को प्रेस कीजे और वो डाउनलोड होगा तो हम डाउनलोड कर चुके हैं पहले सही हम इसको डाउनलोड कर चुके हैं और हम जब एक पेच अन करेंगे तो यह ऐसे आएगा यहाँ पर है Sense और यहाँ पर है Source हमारे यहाँ पर दो चीज़ आएगा पहला है Sense और Source तो हम देखेंगे कि हमारा Source में क्या क्या है इसमें होता है Audio Input Capture, Audio Output Capture, Browser, Color Source, Display Capture, Game Capture, Image, Image Side Slow, Media Source, Scenes, Text, Video Capture, Window Capture इसमें हम सब कुछ पास सकते हैं और इसमें हम Live Streaming भी कर सकते हैं पहले हम Display Capture करेंगे Display Capture करने के बाद आपका Display ऐसा आएगा और उसके बाद हम Setting पर जाएंगे Setting पर जाने से आपका एक ऐसा होगा इसमें Theme आएगा Dark हो या तो मैं यह Set करता हूँ और इसमें Stream में आएगा आप अपना Net को Connect करकर PUBG या कोई भी Free Fire या जो भी खेल सकते हैं और उसको Streaming कर सकते हैं और यहाँ पर Output आएगा Output में हो आपका Streaming Level बताए जाएगा और Audio के साथ यहाँ पर आप अपने डेस्टॉप के Audio और अपने माइक्रोफोन के Audio उसको भी कर सकते हो और यहाँ पर वीडियो आएगा जो कि कितना RAM ROM और यहाँ पर होस्पोट की आएगा यहाँ पर देख सकते हो मैं इसे होस्पोट की होट की को कर चुका हो जैसे कि Start recording and Stop recording मैं नमबर लोक और प्लस को दवाने से Start recording होगा और नमबर लोक और माइनोस को दवाने से Stop recording होगा और आप Advanced में में कुछ पा सकते हैं ऐसे ही आप कर सकते हैं वीडियो रेकोडिंग और हब मैं बताने जा रहा हूँ यहाँ पर एक दिखेगा Stop recording Start streaming Start streaming करने से आप जोगी भी गेम खिल रही हैं वो लाइप दिखाया जाएगा और आप उसको YouTube या कोई भी अन्यमाधियम में उपएक कर सकते हैं और इसको Stop recording करने से यह जो record हो रहा है वो अभी Stop हो रहा है Stop हो जाएगा पहले हमको OBS Studio अब्जेक्ट प्रोजेक्ट पर जाना है उसके बाद फिर से आकर OBS Studio में आना है और यहाँ पर window पर क्लिक करने से आपको डेस्क्रिप्शन में डाउनलोड दिखाया जाएगा डाउनलोड का लिंक दिखाया जाएगा तो फ्रेंड्स आप आज के लिए इतना ही और नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं आऊंगा फिर से थैंक्यू शेयर कर जिए लाइक केजिए और कमेंट केजिए ओके बाई